नमस्कार दोस्तों, स्वागत है अपने YouTube channel top trending GK में। दोस्तों इस वीडियो में अपन देखने वाले हैं प्रीवियस एग्जाम 2018 से 2020 तक के सीबीटी एग्जाम में पूछे गए वेरी डिफ़िकल्ट टॉप 30 सवाल रहने वाले हैं, जिसमें 90% कैंडिडेट ने इन सवालों का गलत जवाब दिया है एग्जाम्स में। और इससे पहले पार्ट फर्स्ट वीडियो आया है जिसमें अपन ने टोटल 40 सवाल कवर किए थे जो वेरी डिफ़िकल्ट बहुत ही ज़्यादा कठिन सवाल थे। तो वो यदि आप वीडियो देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगी, क्लिक करके ज़रूर देखिएगा। और इस वीडियो की pdf फाइल आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर भी मिल जाएगी, जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, या फिर आप डायरेक्टली टेलीग्राम एप्लीकेशन में सर्च कीजिए at the rate top T G K, वहाँ से आप ज्वाइन हो सकते हो। तो चलिए आपके सामने जो पहला सवाल है और वीडियो के एंड में आप ज़रूर बताइएगा इन तीस में से आपको कौन से सवाल का आंसर है वो पता था। पहला सवाल, जो प्रिंटर या जो फोटोकॉपी मशीन है उसका फोटो रिसेप्टर किस तत्व से बनाया जाता है? तो फोटोकॉपी मशीन का फोटो रिसेप्टर है वो एमेरोफस सिलिकॉन से बनाया जाता है। एमेरोफस सिलिकॉन है ये सिलिकॉन का गैर क्रिस्टलीय रूप है और इसका उपयोग सोलर सेल और एलसीडी में थिन फिल्म ट्रांजिस्टर में भी इसका उपयोग किया जाता है। वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों, अभी जो आपके लॉकडाउन के बाद एसएससी टेन प्लस टू का एग्ज़ाम होने वाला है, तो तीन दिन का एग्ज़ाम हुआ था, उस पर पूछे गए सवाल और पैटर्न को ध्यान में रखते हुए यहाँ पर मैंने उनचास ऑनलाइन टेस्ट जारी किए हैं जो कि आपको मिलने वाले हैं धुरीना एप्लीकेशन पर। कैसे ज्वाइन करना है लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वीडियो लिंक भी अवेलेबल है, वीडियो देख के आप ज्वाइन कर दीजिए यहाँ पर। और आपके सामने जो सेकंड सवाल है कि तमिलनाडु में जल संचयन प्रणाली को क्या कहा जाता है? तमिलनाडु में जल संचयन प्रणाली को कहा जाता है एरिस। और तमिलनाडु में जो एरी है वो टैंक को बोला जाता है। और जो यहाँ पर वाटर मैनेजमेंट सिस्टम है बहुत पुराना है, ओल्डेस्ट वाटर मैनेजमेंट सिस्टम है भारत का, उसे एरिस कहा जाता है, जो कि तमिलनाडु का है जल संचयन प्रणाली। और यहाँ पर मैं आपको बता दूं, एक सवाल बहुत बार पूछा जाता है कि जल प्रदूषण निवारण एवं नियंत्रण अधिनियम है ये कब आपके बना था? तो जल अधिनियम है जो प्रदूषण निवारण और नियंत्रण अधिनियम है ये उन्नीस सौ चौहत्तर में तैयार किया गया था। अगला सवाल यहाँ पर क्वेश्चन नंबर थ्री, महिलाओं के द्वारा पहनी जाने वाली पानो भाजू नामक पारंपरिक पोशाक भारत के किस राज्य से संबंधित है? जो पानो भाजू पारंपरिक पोशाक है ये गोवा की है। पानो भाजू है ये गोवा राज्य की पारंपरिक पोशाक है जो कि महिलाओं के द्वारा पहनी जाती हैं। नेक्स्ट यहाँ पे भारत के पूर्ण क्षेत्र के लिए डोमिनियन स्टेट की पहली मांग कब की गई थी? तो भारत के पूर्ण क्षेत्र के लिए डोमिनियन स्टेटस की जो पहली मांग है वो आपके नेहरू रिपोर्ट 1928 में की गई थी। यहाँ पर डोमिनियन स्टेटस यानी औपनिवेशिक स्वराज्य है, इसका अर्थ है कि आंतरिक मामलों में भारतीयों को स्वशासन का अधिकार दिया जाए। और नेहरू रिपोर्ट 1928 में ये 28 अगस्त 1928 को मोतीलाल नेहरू ने अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की है और इसे नेहरू रिपोर्ट कहा जाता है। रिपोर्ट की जो मुख्य सिफारिशें हैं वो भारत को डोमिनियन स्टेट का दर्जा, भारत एक संघ होगा जिसके अधीन केंद्र में द्विसदनीय विधानमंडल होगा। तो इस प्रकार ये सभी नेहरू रिपोर्ट की कुछ सिफारिशें हैं।
अगला सवाल क्वेश्चन नंबर फाइव, यहाँ पर निम्नलिखित में से किस यूनानी यात्रा पुस्तक में भारतीय समुद्र तट पर स्थित बंदरगाहों को सूचीबद्ध किया गया है? कौन सी यूनानी यात्रा पुस्तक है उसमें भारतीय समुद्र तट पर स्थित जो बंदरगाह है उनको सूचीबद्ध किया गया है? तो ये बुक्स है पेरिप्लस मेरिस एरिथ्रे, बुक्स का नाम है पेरिप्लस मेरिस एरिथ्रे पुस्तक में। क्वेश्चन नंबर छः, यहाँ पर निम्नलिखित में से किस अभिनय कला में मिजाबू प्रमुख वाद्य यंत्र है? कौन सी यहाँ पर अभिनय कला है जिसमें मिजाबू प्रमुख वाद्य यंत्र है? तो वो है कोडियाट्टम। कोडियाट्टम जो अभिनय कला है ये केरल की अभिनय कला है। और बाकी मैं सत्रिया की बात करूँ तो ये असम की है और कुचिपुड़ी है आंध्र प्रदेश की। तो यहाँ पर जो मिजाबू वाद्य यंत्र है वो कोडियाट्टम का है। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर सात, यहाँ पर किस आक्रमणकारी ने चोल वंश का अंत किया था? तो चोल वंश का जो अंत किया था वो मलिक काफूर ने किया था। ऐसा माना जाता है कि बारह सौ सड़सठ ईस्वी तक के समय में चोल राजवंश पूरी तरह से कमजोर हो गया था और इस समय का लाभ उठाकर तेरह सौ दस ईस्वी के लगभग अलाउद्दीन खिलजी के सेनापति मलिक काफूर ने चोल शासकों पर आक्रमण करके उन पर विजय प्राप्त कर दी थी और इस प्रकार चोल शासन का यहाँ पर अंत हो गया था। मैं यहाँ पर बात करूँ चोल वंश की तो इनके जो संस्थापक प्रथम शासक थे वो विजयालय चोल थे, अंतिम शासक राजेंद्र चोल तृतीय थे, राजधानी थी तंजावुर। नेक्स्ट वाले यहाँ पर क्वेश्चन नंबर आठ, फैनी के लिए भौगोलिक संकेतक टैग है, जीआई टैग किस राज्य से संबंधित है? तो एक सवाल ये भी पूछा गया फैनी है क्या, यहाँ पर पूछ लिया ये फैनी किस राज्य से संबंधित है, तो फैनी है गोवा का एक पेय पदार्थ है जो मादक पेय पदार्थ अल्कोहल है। फैनी एक मादक पेय है जो विश्व में केवल गोवा में बनाई जाती है। दो प्रकार की फैनी बनती है, एक तो नारियल से बनने वाली फैनी, सेकेंड है काजू से बनने वाली, ये एक अल्कोहल है, मादक पेय पदार्थ है। अगला सवाल देखिए यहाँ पर भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद शीर्ष न्यायालय को पूर्ण न्याय का पालन करने के लिए उपयुक्त आदेश या डिक्री को पारित करने की शक्ति देता है? तो कौन सा अनुच्छेद है जो कि शीर्ष न्यायालय यानी सुप्रीम कोर्ट को पूर्ण न्याय का पालन करने का यहाँ पर डिक्री पारित करता है? तो अनुच्छेद एक सौ बयालीस है। आपने ज़रूर न्यूज़ में देखा होगा, ये कब देखा होगा, जो अयोध्या केस था उसमें दो पॉइंट सतहत्तर एकड़ विवादित जमीन पर जो राम मंदिर और मस्जिद वाला मामला था उसमें कोर्ट ने जो यहाँ पर निर्णय लिया था कि, कि मुस्लिम पक्ष को मस्जिद बनाने के लिए पाँच एकड़ जमीन देने का जो आदेश दिया था अलग से, तो ये इसी अनुच्छेद के तहत दिया गया है, अनुच्छेद एक सौ बयालीस के तहत दिया गया है। इसमें है क्या अनुच्छेद एक सौ बयालीस में? तो जो सुप्रीम कोर्ट अपनी अधिकारिता का प्रयोग करते हुए ऐसी डिक्री पारित कर सकेगा या आदेश कर सकेगा जो उनके समक्ष लंबित किसी वाद या विषय में पूर्ण न्याय करने के लिए आवश्यक हो, पूर्ण न्याय करने के लिए आवश्यक हो, उसके लिए ऐसी डिक्री वो पारित कर सकता है, जैसे कि यहाँ पर अयोध्या मामले में हुआ है। अगला सवाल यहाँ पर क्वेश्चन नंबर दस है, हवाई जहाज को उड़ाने के लिए प्रदान किया जाने वाला जो प्रारंभिक ऊर्ध्व बल है ये किसके सिद्धांत पर आधारित है? तो प्रारंभिक जो अपवर्ड थ्रस्ट है वो बर्नौली के सिद्धांत पर आधारित है। अब देखिए हवाई जहाज के पंख है वो नीचे से क्या होते हैं, समतल होते हैं और ऊपर से वो वक्र होते हैं। तो ऐसा होता है नीचे से हवा है वो धीरे गति करती है, यानी जिससे पंख के नीचे हवा का दाब अधिक हो जाता है। और इसी प्रकार पंख का ऊपरी हिस्सा है वो वक्र करने से वहाँ हवा का गमन है वो तेज़ गति से होता है, मतलब हवा ज़्यादा नहीं रहती है, नीचे ज़्यादा रहती है, जिससे पंख ऊपर का वायुदाब कम हो जाता है और इन दोनों कारणों से प्लेन आसानी से हवा में उड़ने लगता है। तो ये बर्नौली का सिद्धांत है। अगला सवाल देखिए, पटकल मंदिर का निर्माण किसके शासनकाल के दौरान किया गया था? अब देखिए यहाँ पर दो सवाल, एक तो पटकल मंदिर कहाँ पर है, सेकंड है इसका निर्माण किन के शासनकाल के दौरान हुआ है। तो चालुक्य के शासनकाल के दौरान इसका निर्माण किया गया है। और ये जो मंदिर है पट्टदकल, एक प्रसिद्ध ऐतिहासिक स्थान जो कि कर्नाटक के बीजापुर जिले में है। तो पट्टदकल मंदिर है ये कर्नाटक राज्य में है, बीजापुर जिले में मल्लप्रभा नदी के तट पर स्थित है। और चालुक्य वंश के राजाओं ने सातवीं और आठवीं शताब्दी में यहाँ पर कई मंदिर है वो बनवाए हैं। क्वेश्चन नंबर बारह, यहाँ पर निम्नलिखित में से कौन भारत रत्न से सम्मानित पहले संगीतकार थे? तो पहले संगीतकार जिन्हें भारत रत्न मिला है वो है दोस्तों एम एस सुब्बुलक्ष्मी हैं। भारत रत्न जो कि भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है, उसके बाद यहाँ पर पद्म विभूषण, फिर पद्म भूषण और लास्ट में पद्मश्री हैं। और इस सम्मान की जो शुरुआत है वो दो जनवरी उन्नीस सौ चौवन को की गई थी भारत के तत्कालीन राष्ट्रपति श्री राजेंद्र प्रसाद के द्वारा। इंपॉर्टेंट फैक्ट है। और अभी लेटेस्ट जो दो हज़ार उन्नीस में तीन व्यक्तियों को दिया गया है, नानाजी देशमुख, भूपेन हजारिका को मरणोपरांत है और प्रणब मुखर्जी को दिया गया है। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर तेरह, यहाँ पर छठी और चौथी ईसा पूर्व शताब्दी के बीच में सबसे शक्तिशाली महाजनपद कौन सा था? तो वो है दोस्तों मगध महाजनपद, जो प्राचीन भारत के टोटल सोलह महाजनपद थे उनमें से मगध भी एक है। ये छठी और चौथी ईसा पूर्व शताब्दी के बीच में शक्तिशाली महाजनपद था। और ये जो मगध महाजनपद है इसमें आधुनिक पटना तथा गया जिला शामिल थे। इसकी राजधानी है, एग्जाम में पूछा हुआ सवाल है एसएससी की। तो इसकी जो प्राचीन राजधानी है वो राजगृह है, फिर बनाई गई थी पाटलिपुत्र। अगला सवाल यहाँ पर क्वेश्चन नंबर चौदह, किस महीने को निवर्तन मानसून के महीने कहा जाता है? तो निवर्तन मानसून का महीना है वो अक्टूबर और नवंबर महीना, लगभग मिड सितंबर से नवंबर महीना है ये निवर्तन मानसून। ये निवर्तन मानसून है क्या वो बता दूं तो भारत में मानसून के पहुंचने को मानसून का आगमन कहा जाता है, जब मानसून पहुंचता है, और भारत से मानसून जब वापस लौट जाता है उसे मानसून का निवर्तन, जब मानसून गायब हो जाता है वापस लौट जाता है वो निवर्तन है। और निवर्तन यहाँ पर आप देख सकते हो, और नवंबर में पूरी तरह से मानसून वापस लौट जाता है, मिड सितंबर से यानी अक्टूबर नवंबर का आप कह सकते हो। और मानसून भारत में जो प्रवेश करता है पहुंचता है वो है मालाबार तट पर जून के प्रथम सप्ताह में ये पहुंच जाता है, तो वो आगमन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, यहाँ पर निक्टलोपिया जो रोग है इसका प्रचलित नाम क्या है? जो इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट है तो उनको इस क्वेश्चन में कोई दिक्कत नहीं होगी, और जो हिंदी मीडियम में है उन्होंने यदि हिंदी ही पढ़ी है, जो भी टर्म्स रहते हैं साइंस के इंग्लिश में नहीं देखे, तो वहाँ पर एग्जाम्स में उनको दिक्कत आ सकती है, क्योंकि निकटलोपिया है ये रतौंधी रोग को ही इंग्लिश में निकटलोपिया रोग कहा जाता है। तो रतौंधी रोग है जिसमें आंखों की बीमारी, इस रोग के दिन में दिन में तो आपको अच्छी तरह से दिखाई देता है, लेकिन रात के वक्त वह नज़दीक की चीज़ें भी ठीक से नहीं देख सकता है, वो है रतौंधी रोग है। और ये किस कारण होता है? तो इनके दो प्रमुख कारण है। रतौंधी का सबसे आम कारण है रेटिना इटिस पिगमेंटोसा है। रेटिनाइटिस पिगमेंटोसा एक विकार है जिसमें रेटिना में रॉड कोशिका धीरे धीरे उनके प्रकाश के लिए प्रतिक्रिया करने की क्षमता खो देती हैं। और रात का आंधपन जो रतौंधी है इसका अन्य कारण है विटामिन ए की कमी है, रेटिनॉल की कमी है। अगला सवाल यहाँ पर मुलसी बांध है वो किस राज्य में स्थित है? तो ये महाराष्ट्र में है। मुलसी बांध है ये महाराष्ट्र में स्थित है। तो मुलसी हो गया आपकी महाराष्ट्र में। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर, और मुलसी बांध है ये किस नदी पर है? तो मूला रिवर पर स्थित है। नेक्स्ट यहाँ पे हलीम शब्द एक पारंपरिक भारतीय से संबंधित है। हलीम जो शब्द है ये खाद्य सामग्री है, तो हलीम शब्द है पारंपरिक भारतीय खाद्य सामग्री से संबंधित है। हलीम एक भारतीय व्यंजन जो कि हैदराबाद में हलीम है वो रमजान के वक्त बनाई जाती है। हलीम में मांस, मसाले और गेहूं से बनाई जाती हैं। क्वेश्चन नंबर 18 यहाँ पर प्रसिद्ध शीश महल का निर्माण किसके द्वारा कराया गया है? अब देखिए शीश महल, यहाँ पर दो शीश महल है। एक तो भारत के जो पटियाला में है, पंजाब राज्य में स्थित है, ये महल है पटियाला शहर में है। जो पटियाला में शीश महल है उसका निर्माण तो कराया गया है नरेंद्र सिंह के द्वारा है, अठारह सौ सैंतालीस में कराया गया था। एक दोस्तों शीश महल जयपुर में भी है, आमेर जयपुर में जो राजस्थान में है। ये जो शीश महल है इसका निर्माण सोलहवीं सदी में राजा मान सिंह के द्वारा कराया गया है। नेक्स्ट सवाल क्वेश्चन नंबर 19, यहाँ पर जो 1900 के ओलंपिक गेम्स हैं वो पहली बार जिसमें महिलाओं को शामिल किया गया था, भाग लिया था, तो ये कहाँ पर हुए थे? तो 1900 के जो सेकेंड आधुनिक ओलंपिक खेल है वो पेरिस में हुए थे। प्रथम कहाँ पर हुए थे? तो प्रथम मैं बहुत बार बता चुका हूँ आपको, अठारह सौ छियानवे में हुए थे, एथेंस ग्रीस में हुए थे। ये सेकेंड है जिसमें महिलाओं को भी शामिल किया गया था, पेरिस ओलंपिक 1900। अगला सवाल यहाँ पर बेतला राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो बेतला राष्ट्रीय उद्यान है ये झारखंड में है, बेतला राष्ट्रीय उद्यान। नेक्स्ट यहाँ पर कार्बिलन कप है ये किस स्पोर्ट से जुड़ा हुआ है? तो कार्बिलन कप है ये टेबल टेनिस का है, जो कि महिलाएं इसमें भाग लेती हैं सिर्फ कार्बिलन कप में, तो महिला टेबल टेनिस स्पोर्ट से जुड़ा हुआ है कार्बिलन कप है। और मैं मैन की बात करूं जो टेबल टेनिस का जहां से सवाल पूछा जाता है वो है दोस्तों स्वेथलिंग जो कप है वो भी टेबल टेनिस का है, मैन का है, स्वाइथलिंग कप है ये मैन का टेबल टेनिस है, कार्बिलन है ये विमेन का है टेबल टेनिस कप। अगला सवाल देखिए क्वेश्चन नंबर 22, यहाँ पर कौन से संविधान संशोधन ने लोकसभा सीटों की संख्या पहले जो 525 थी उससे बढ़ाकर 545 कर दी गई है, वो किस संविधान संशोधन में ऐसा किया गया है? तो इकतीसवां संविधान संशोधन जो 1973 में हुआ था इसमें लोकसभा में राज्यों के प्रतिनिधित्व सदस्य हैं, उनकी अधिकतम संख्या है, राज्यों के पहले सदस्य थे 500, फिर यहाँ पर बढ़ाकर इकतीसवें संविधान संशोधन में 525 हो गए राज्य के, और जो केंद्र शासित प्रदेश थे उनके सदस्य थे पहले 25 हैं, अब यहाँ पर बढ़कर घटकर 20 कर दिए गए हैं। तो पहले जो 525 थे अब वो कितने हो गए हैं, 545 हो गए हैं। ये हैं अनुच्छेद नहीं, संविधान संशोधन इकतीसवें के तहत ऐसा किया गया है। लेकिन अभी आपको पता है टोटल मैक्सिमम कितने सदस्य हो सकते हैं, तो पाँच सौ बावन है। तो ये क्या इसका है, अनुच्छेद इक्यासी के तहत मूल संविधान में लोकसभा के सदस्यों की संख्या शुरुआत में कितनी थी, 500 थी। इकतीसवें संविधान संशोधन के तहत यहाँ पर 545 हो गई। फिर बात करूं गोवा दमन और दीव पुनर्गठन अधिनियम उन्नीस सौ सत्तासी के द्वारा इसकी संख्या बढ़कर पाँच सौ बावन कर दी गई है। इसमें अधिकतम 530 सदस्यों का निर्वाचन राज्य क्षेत्र और 20 सदस्य यहाँ पर होंगे आपके संघीय क्षेत्रों से निर्वाचित होंगे। दो सदस्यों को मनोनीत करेंगे जो आंग्ल भारतीय वर्ग के हैं, राष्ट्रपति के द्वारा मनोनीत किया जाएगा, यानी टोटल 530 और 20 50 प्लस 2 पाँच सौ बावन मैक्सिमम सदस्य हो सकते हैं। और आप अब कमेंट करके बताइए अभी क्या स्थिति है लोकसभा में, कितने वर्तमान में सदस्य हैं, ये जरूर कमेंट कीजिए। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 23, शिमला सम्मेलन और कैबिनेट मिशन है ये किस अवधि से जुड़े हुए हैं, मतलब उस समय भारत के गवर्नर जनरल कौन थे शिमला सम्मेलन और कैबिनेट मिशन के वक्त। शिमला सम्मेलन की बात करूं तो ये 1945 में हुआ था, 25 जून 1945 को। कैबिनेट मिशन ये भारत भेजा गया था, ये क्लेमेंट एटली मंत्रिमंडल के द्वारा 1946 में भारत भेजा गया था। यानी आपको आंसर देना है जो कि 1945 और 1946 के वक्त भारत के गवर्नर जनरल कौन थे। तो उस समय भारत के गवर्नर जनरल थे लॉर्ड वेवेल थे। इनका कार्यकाल है 1 अक्टूबर 1943 से 21 फरवरी उन्नीस सौ सैंतालीस तक। अगला सवाल देखिए यहाँ पर question number 24, pajama are for giving किन के द्वारा लिखी गई पुस्तक है? तो ट्विंकल खन्ना के द्वारा लिखी गई पुस्तक है। मैं आपको बता दूं जो बुक्स और ऑथर के मैंने 2019-20 की टॉप 100 पुस्तक कवर की थी वो वीडियो बना दिया था, और प्रीवियस एग्जाम में पूछे गए सारी बुक्स हैं उसका भी वीडियो अवेलेबल है। तो प्लेलिस्ट में ट्रेंड जीके वाली जो लिंक है 2019-20 के एग्जाम में पूछे गए वो आप ज़रूर देखिएगा। ट्विंकल खन्ना है पजामा आर फॉर गिविंग पुस्तक की लेखक। नेक्स्ट यहाँ पे प्रीमियर बैडमिंटन लीग के पहले विजेता कौन थे? प्रीमियर बैडमिंटन लीग का जो पहला संस्करण है उनके विजेता हैदराबाद हॉटशॉट था। अब देखिए यहाँ पर पहला संस्करण हुआ था 2013 में, उस समय उसका नाम था इंडियन बैडमिंटन लीग था, जो कि 2016 में यहाँ पर नाम चेंज करके प्रीमियर बैडमिंटन लीग रखा गया है। तो 2013 के बाद जो सेकेंड एडिशन 2016 का था। अभी मैं लेटेस्ट बात करूं तो प्रीमियर बैडमिंटन लीग का 2020 में विजेता रही है बेंगलुरु रैप्टर्स। नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 26, यहाँ पर फोंग पुई किस राज्य की यहाँ पर हाईएस्ट पीक है, उच्चतम चोटी है? तो फोंग पुई है मिजोरम की उच्चतम चोटी। बाकी यहाँ पर ऑप्शन की बात करूँ एग्जाम्स, नेक्स्ट एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट।
कि नागालैंड की यहाँ पर हाईएस्ट पीक कौन सी है, तो वो है सारामती पीक है, highest peak of Nagaland. Manipur की कौन सी है, तो माउंट आइसो यहाँ पर माउंट तेनीपू है जिसकी हाइट दो हज़ार नौ सौ चौरानवे मीटर है, ये हाईएस्ट पीक है मणिपुर की। सिक्किम की कंचनजंगा जो कि विश्व की तीसरी सबसे ऊंची पर्वत चोटी आठ हज़ार पाँच सौ छियासी मीटर है। अगला सवाल देखिए क्वेश्चन नंबर सत्ताईस यहाँ पर किसको अमित्र गाथा के नाम से भी जाना जाता है, तो बिंदुसार मौर्य को अमित्र गाथा के नाम से भी जाना जाता है। बिंदुसार मौर्य कौन है, तो ये चंद्रगुप्त मौर्य के पुत्र थे, जो मौर्य राजवंश हैं उनके संस्थापक चंद्रगुप्त मौर्य के पुत्र बिंदुसार मौर्य हैं। बिंदुसार को अमित्रघात, इसके अलावा सिंहसेन, मद्रसार, अजात शत्रु, वरिसार भी कहा जाता है। बिंदुसार महान मौर्य सम्राट अशोक के पिता थे। अगला सवाल देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 28, प्रूसिक अम्ल का रासायनिक नाम क्या है, तो हाइड्रोजन साइनाइड है जो एच सी एन है, इसे कहा जाता है प्रूसिक एसिड है। H C N hydrogen cyanide है, ये प्रूसिक एसिड कहा जाता है। नेक्स्ट सवाल यहाँ पर निम्न में से कौन सी भारतीय दर्शन शास्त्र के दर्शन को अक्सर भारतीय भौतिकवाद कहा जाता है? भारतीय भौतिकवाद है ये कौन सी भारतीय दर्शन शास्त्र के दर्शन को कहा जाता है, तो लोकायत को कहा जाता है। अंतिम सवाल क्वेश्चन नंबर तीस, किस नदी का प्राचीन नाम है वो सदानीरा है, तो सदानीरा है गंडक नदी का प्राचीन नाम है वो सदानीरा है। गंडक नदी की बात करूं तो ये नेपाल और बिहार में बहने वाली एक नदी है जिसे बड़ी गंडक या केवल गंडक भी कहा जाता है। इसके अन्य नाम हैं, ये नदी नेपाल में क्या कहलाती है, तो शालिग्रामी, सालग्रामी और मैदानों में ये नारायणी और सप्तगंडकी कहलाती है। इसका प्राचीन नाम है वो सदानीरा भी है। तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइए इन तीस में से कौन से नंबर के सवाल का आंसर आपको मालूम था। और इस सीरीज़ का हिस्सा बनने के लिए अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों और स्टडी ग्रुप में शेयर ज़रूर कर दीजिए वीडियो, ताकि आपको ऐसे ही नेक्स्ट पार्ट में और वीडियो जल्दी अवेलेबल हो सके। मिलते हैं ऐसे ही किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए वंदे मातरम, जय हिंद दोस्तों।